Gopal Negi blog में आप सभी लोगों का स्वागत है। और गाइस बज चुके हैं शाम के पाँच और आज पहाड़ों में मौसम की बात करें तो गाइस सुबह से धूप लगी हुई है और कल रात पहाड़ों में थोड़ा बहुत बारिश हुई थी और दिन में गाइस धूप लग रही है बहुत तेज़। और गाइस शाम के पाँच बज चुके हैं और अभी भी बहुत तेज़ अभी धूप लग रही है और पहाड़ों में चार पाँच बजे से ठंडी हवाएं चलती है। तो गाइस अब हम जा रहे हैं घूमने के लिए। और गाइस आजकल मुशाकोट में जो हमारे गांव के बगल से ही है, एक किलोमीटर दूरी पर मुशाकोट का गांव है, तो वहाँ पे बहुत बड़ा मंदिर बनना है। तो आजकल फ़िलहाल नया बना है और अभी वहाँ पे मूर्तियाँ भी नहीं रखी गई हैं। तो चलते हैं मुशाकोट के मंदिर में और आपको दिखाते हैं किस प्रकार से मंदिर बन रहा है। तो मैं और कानू जा रहे हैं, मेरे साथ कानू आ रहे हैं, देख सकते हो मैं और कानू जा रहे हैं, आज हम दो ही जा रहे हैं। तो चलते हैं हम मुशाकोट के मंदिर, आपको दिखाते हैं। गाइस हम पहुंच चुके हैं रोड में और यहाँ से नीचे का व्यू देख सकते हो, शाम का व्यू पहाड़ों में। और गाइस इधर को आग लगी नहीं है और रोड के ऊपर पहले आग लग चुकी है इस प्रकार से। और अब हम जा रहे हैं मुशाकोट की ओर और, यहाँ से थोड़ा सा दूरी पर गाइस मुशाकोट का मंदिर है। तो आज हम बहुत टाइम बाद जा रहे थे, जब वो थोड़ा सा बन रहा था तो तब हम गए थे देखने के लिए और आज बन चुका है और उस पर कलर हो रहा है। तो चलते हैं मुशाकोट के मंदिर पे और हमारे कानू भाई भी जा रहे हैं। तो देख सकते हो सुबह ही स्कूल जाता है, दिन में बारह एक बजे स्कूल से आता है, तो शाम को पाँच छः बजे हम जाते हैं घूमने के लिए। मैं, कानू, बॉबी, भास्कर और सभी लोग जा रखे हैं। तो आज हम दो ही जा रहे हैं बस घूमने के लिए, वो पता नहीं कहाँ चले गए घूमने के लिए। तो चलते हैं मुशाकोट की ओर और, यहाँ का व्यू। तो गाइस मुशाकोट का गांव यहाँ पे है, जो आपको थोड़ा सा गांव दिख रहा है वो है गाइस मुशाकोट का गांव। तो उसी के रोड के ऊपर है मंदिर, तो चलते हैं उधर को। तो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं मुशाकोट के ऊपर और ये मुशाकोट यहाँ पे बोर्ड भी लगा रखा है, यहाँ पे कानू खड़ा हो रखा है। तो गाइस यहाँ से नीचे को मुशाकोट का वाले गांव गांव वाले जाते हैं और यह पीछे को जो आपको दिख रहा है मुशाकोट का गांव और यहाँ से ऊपर को है जो मंदिर को रास्ता जाता है। तो चलते ऊपर मंदिर को और आपको दिखाते हैं मंदिर किस प्रकार से बन रहा है।
तो गाइस हम पहुंच चुके हैं मंदिर के गेट पे और यहाँ पे अभी गेट बनना है, देख सकते हो। अभी यहाँ पे पिलर दिए जा रहे हैं, जिन्हें इस प्रकार से पिलर दिए जाते हैं, फिर इसमें गेट का डिजाइन दिया जाएगा। और अब चलते हैं उधर और आपको दिखाते हैं अच्छे से मंदिर। और मंदिरों पे गाइस कलर हो चुका है और अब उधर जहाँ पे पेड़ है वहाँ पे कलर किया जा रहा है। तो गाइस ये मंदिर इस प्रकार से है और आजकल इस पे कलर किया जा रहा है और यहाँ पे कानू भाई हमारे देख रहे हैं अच्छे से। तो चलते हैं मंदिर के उधर और आपको दिखाते हैं अच्छे से मंदिर किस प्रकार से बना हुआ है। और आजकल तो गाइस इसको दो तीन साल हो चुके हैं बने हुए और इस पे कलर आजकल किया जा रहा है थोड़ा। और भी यहाँ पे जो है दीवार और यहाँ पे टाइल बिछाई गई हैं। तो मंदिर इस प्रकार से दो बड़े मंदिर और वहाँ पे छोटे। तो गाइस यहाँ पे टोटल होंगे सात या पाँच, सात आठ मंदिर होंगे जो चीड़ के पेड़ के उधर भी है। और यहाँ पे बेंच लगा के इतने सारे देख सकते हो। तो ये सात आठ बेंच हैं जो एक साथ लगा रखे हैं और बैठने के लिए अच्छे लगा के देख सकते हो, एक लाइन पे लगा रखे हैं और अच्छे लग रहे हैं। तो इस प्रकार से अभी थोड़ा देर में बैठेंगे एक लाइन पे लगा के इधर पे। तो आज यहाँ पे कलर लगाने वाले आ रखे हैं पेंटर, तो हमारे कानू भाई गिनने उनको कितने हैं करके। तो इस प्रकार से और ये भंडार कक्ष जहाँ सामान रखा जाता है इस प्रकार से होता है।
तो गाइस कलर करने के बाद मंदिर बहुत ही अच्छा लग रहा है और इस प्रकार से यहाँ का व्यू आ रहा है, देख सकते हो। तो इस प्रकार यहाँ पे बहुत सारे टाइल लगा रखे हैं और यहाँ पे ये छोटी सी चौखंडी होती है, हर मंदिर में एक चौखंडी होती है। और यहाँ पे पता नहीं कौन से मंदिर है, मतलब है यहाँ पे बाद में मूर्तियाँ रखी जाएंगी तो उसके बाद पता चलेगा कौन से देवता और की मंदिर है। और यहाँ पे पेंटर आ रखे हैं, देख सकते हो बाहर से, पता नहीं कहाँ के हैं, मुझे तो पता नहीं है कहाँ के हैं। और इस प्रकार से यहाँ पे बना रखे हैं। और अब उधर को भी हम मंदिर देख सकते हैं, यहाँ पे लाइन बारी यहाँ पे मंदिर है, यहाँ पे अलग अलग देवी देवताओं के यहाँ पे मंदिर है। और मुझे पता नहीं है कौन सा मंदिर कौन से देवी देवताओं का है, क्योंकि इनमें अभी मूर्तियाँ नहीं रखी गई हैं। तो इस प्रकार से मंदिर है, देख सकते हो। आजकल इनमें पेंट किया जा रहा है, एक महीना हो चुका है गाइस मंदिरों में पेंट करते हुए, और रोड से ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। तो एक साथ सभी मंदिर दिख रहे हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे मंदिर बनाए गए हैं। पहाड़ों में सभी देवी देवताओं के मंदिर बनाए जाते हैं, तो यहाँ पर भी इस प्रकार से बना रखा है। तो चलते हैं अब यहाँ से उधर को, तो गाइस वहाँ पर भी बना रखा है। और फिलहाल ही यहाँ पे रास्ता बना रखा है, बहुत लंबा रास्ता है, तो मंदिर से उधर होगा, मतलब 200 मीटर या 300 मीटर की दूरी पर होगा। तो आजकल पीरल पड़ा है पहाड़ों में, देख सकते हो इस प्रकार से आजकल पीरल पड़ रहा है। तो रास्तों में आजकल इसलिए आग भी लग जा रही है। तो मंदिर, दो मंदिर यहाँ पे बनाई गई है, ये भी दूर दूर बनाए गए हैं। और आपको भी अच्छे से और दिखाते हैं किस प्रकार से यहाँ पे मंदिर बनाए गए हैं। तो गाइस बहुत ही अच्छे लग रहे हैं आजकल पहाड़ों में जो नए नए मंदिर बने हैं। तो पुराने ज़माने की दो या तीन पत्थरों से बनाई जाती थी, छोटे से जो घास जब उगती उगती थी तो तब भी दिखते नहीं थे। जो आजकल तो बड़े मंदिर बना रहे हैं तो दूर दूर से मंदिर दिख जाते हैं। तो इस प्रकार से बना के मंदिर।
तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे इस प्रकार से मंदिर बनाया गया है। तो गाइस बहुत प्यारा लग रहा है। और यहाँ से उधर को रास्ता मतलब यहाँ से बहुत दूर तक है मंदिर, जहाँ पे चीड़ का पेड़ देख रहे हो वहाँ से भी उधर को है। तो यहाँ से इधर को रास्ता बना रखा है इस प्रकार से। और अभी मंदिर बन ही रहे, सभी मंदिर भी बने हैं और अभी कलर हो रहे हैं इन पे। और यह नीचे एक मंदिर और, तो पता नहीं कौन से देवता का मंदिर है, क्योंकि इनमें अभी मूर्तियाँ रखा नहीं है, रखी नहीं है, तो इसलिए पता नहीं चल रहा है। इस प्रकार से देख सकते हैं यहाँ पे मतलब बहुत दूर तक मंदिर है और यहाँ का व्यू इस प्रकार से आ रहा है। तो यहाँ से नीचे है रोड और इस प्रकार से आ के हम देख सकते हैं यहाँ पे। और हमारे कानू भाई थक भी चुके हैं लकड़ी लेके आ के हाथ में, तो थक भी चुके हैं। और आप चलते गए यहाँ से उधर को और आपको और दिखाते हैं नीचे को पीरल गिरा हुआ है। तो इस प्रकार से देख सकते हो यहाँ पे पीरल गिरा हुआ है नीचे को, तो बहुत सारा पीरल गिरा हुआ है क्योंकि इधर को आग लग चुकी है। और थोड़ा बहुत यहाँ पे अभी हरी घास भी हो रही है, देख सकते हो। और आग लगने की वजह से यहाँ पे चीड़ का पेड़ जल चुका है और ऊपर को पहाड़ इस प्रकार से। और ये जो ऊपर को आपको जंगल दिख रहा है, हमारे गांव वालों का जंगल है, उधर तक बहुत बड़े जंगल है। और यहाँ से मंदिर कितना प्यारा लग रहा है, देख सकते हो गाइस। तो चलते हैं यहाँ से उधर को। और यहाँ पे भी एक मंदिर और है, तो उधर को उधर ज़्यादा मंदिर है, इधर दो मंदिर है, तो यहाँ से उधर को ज़्यादा मंदिर है। तो अभी बंद है फ़िलहाल क्योंकि पुराने मंदिर हैं। तो गाइस यहाँ पे छोटे छोटे मंदिर हैं, यहाँ पे देख सकते हो। तो इस प्रकार से ये मंदिर है। तो यहाँ पर भी एक ऊपर मंदिर, नीचे मतलब बहुत सारे मंदिर हैं यहाँ पे। तो इस प्रकार से तो चलते हैं हम यहाँ से उधर को। और यहाँ से नीचे को रोड देख सकते हो।
तो यहाँ का व्यू इस प्रकार से आ रहा है। यहाँ पे काम चला है, पता नहीं किस चीज़ का काम चला है। तो गाइस हम अभी मंदिर पे बैठे हैं, मैं और कानू, और अभी यहाँ पे काम चल रहा है और कलर लगा रहे हैं। थोड़ा देर यहाँ पे करते हैं आराम, क्योंकि हम अपने गांव से आ चुके हैं एक दो किलोमीटर दूर से। तो मैं और कानू यहाँ पे थोड़ा देर आराम कर रहे हैं, फिर चलेंगे गाइस यहाँ से। और पीछे का व्यू देख सकते हो गाइस, बहुत अच्छे मंदिर दिख रहे हैं यहाँ पे इस प्रकार से, बहुत प्यारे। और यह इसी के बगल से चीड़ का पेड़ जो यहाँ पे बहुत बड़ा है। तो गाइस यहाँ से इस प्रकार से दिख रहा है मंदिर। तो गाइस कितना प्यारा दिख रहा है, सबसे प्यारा दिख रहा है ऐसे मंदिर अभी बन रहा है और इसमें आजकल कलर हो रहा है। तो अभी पूरी तरह से कलर हो नहीं रखा है मंदिर पे, तो मंदिर के अंदर से भी अभी थोड़ा बहुत कलर बचा हुआ है बाकी लगाना। और आजकल इस प्रकार से बन चुका है। और यहाँ पे गेट बनना है। तो गाइस बहुत बड़ा गेट बनना है यहाँ पे। तो अभी काम चला हुआ है गेट का, तो अभी इसको बनने में एक महीने लगेगा, क्योंकि अभी शुरुआत हो रही है गेट बनने की। तो उसके बाद गाइस और भी अच्छा लगेगा। तो अब हम आ चुके हैं मंदिर से और अब हम जाएंगे गाइस पीपल के पेड़ की ओर घूमने के लिए। तो गाइस शाम का टाइम हो चुका है और यहाँ से इस प्रकार से व्यू देख सकते हो नीचे को। तो गाइस इस प्रकार से व्यू आ रहा है। तो अब चलते हैं गाइस घर की ओर आराम आराम से घूमते हुए। और यहाँ पे गाइस अभी डामर वाली सड़क नहीं है, यहाँ पे अभी बहुत ज़्यादा मिट्टी हो रही है जब बारिश होगी, क्योंकि आजकल धूप की वजह से जो मिट्टी है तो ज़्यादा हो जाती है, मतलब सूख जाती है जो मिट्टी जिसमें नमी होती थी तो सूख जाती है। नमी होने के कारण मिट्टी उड़ नहीं पाती और आजकल ज़्यादा उड़ी है क्योंकि आजकल धूप हो रही है, तो इसलिए मिट्टी सूख नहीं पाती। तो चलते हैं गाइस यहाँ से हम अपने घर को, और यहाँ से आपको पहले दिखाते हैं मुशाकोट का गाँव तो किस प्रकार से है गाइस। तो यहाँ से नीचे को इस प्रकार से है गाइस गाँव मुशाकोट का, देख सकते हो यह नीचे मुशाकोट वालों का गाँव। तो अब यहाँ से चलते हैं मैं और कानू। तो गाइस हम पहुँच चुके हैं अपने गांव के हेडपम्प पर और यहाँ पे हमारे कानू भाई पानी पी रहे हैं क्योंकि कानू भाई थक चुके हैं। तो गाइस बहुत दूर से आए हैं कानू भाई, तो इसलिए उनको पानी की प्यास लग चुकी है। और अब हम चलते हैं गाइस, शाम का टाइम हो चुका है और अब धूप भी चली गई है, इस प्रकार से देख सकते हो। और ये हमारे वहाँ का गधेरा जिसमें पहले से पानी आता था, तो ये नौला के नीचे से जो नौले के वहाँ पे आपको गधेरा आपने देखा होगा मेरे वीडियो में, वो वही वाला गधेरा है। तो इस गधेरे पे यहाँ पे हेडपम्प बनाया गया है। तो यहाँ से ऊपर को गधेरा है जिसमें पानी नहीं आता, बस यहाँ पे हेडपम्प है, तो हेडपम्प से आता है गाइस पानी। और पहले से गधेरे में से भी आता था पानी, क्योंकि अब हमारे गांव के नौले में अब पानी नहीं है, कोई भी नौले में गाइस अब पानी नहीं आता है, तो इसलिए अब गधेरे भी नहीं आते। तो पहले नौले से आता था जो पानी, तो वही गधेरे में आता था, तो अब हेडपम्प बना दिया है। तो गाइस अब हेडपम्प से आता है पानी। और अब हम जा रहे हैं अपने गाँव की ओर। पहले हम चलते हैं पीपल के पेड़ पे, थोड़ा देर वहाँ पे आराम करेंगे, फिर गाइस उसके बाद चलेंगे गांव में। और हमारे कानू भाई, आपको मंदिर कैसे लगा?
बहुत अच्छा।
तो गाइस ये संदीप और अब ये भी आ चुके हैं, तो ये पता नहीं कहाँ से आ रहे हैं, तो ये और पता नहीं किसके साथ गए थे घूमने के लिए, और अभी कानू के साथ आ चुके हैं। तो अब चलते हैं गाइस अब घर की ओर। और यहाँ पे हमारे गांव के बच्चे मस्ती करते हुए पहाड़ी लोग गाइस इस प्रकार से मस्ती करते हैं। तो अभी कानू भाई हमारे बहुत ज़्यादा मस्ती करते हैं और शैतानी भी ज़्यादा करते हैं गाइस, मस्ती भी शैतानी भी और झगड़ा सब काम करते ही है यहाँ पे गाइस। और अभी थक चुका था थोड़ी देर पहले और अब यहाँ पे कर रहे हैं एक्सरसाइज इस प्रकार से। तो अब संदीप भी, तो चलते हैं अब यहाँ से उधर को। तो गाइस यहाँ से नीचे को गधेरा देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा सा गधेरा दिख रहा है। तो जो ये रोड जाती है ऐसे हेडपम्प के वहाँ से इस प्रकार से पार उधर जाती है उस वाले पहाड़ में, और ये वाली रोड आती है सीधे रामनगर से और जाते हैं नीचे, मतलब ये जाते हैं रानीखेत जाली मासी, और ऊपर को जाती है जो यहाँ से ऊपर को वो जाती है रानीखेत को, और इधर को आपको रोड दिख रही है ये जाती है गाइस जाली मासी की ओर। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं घूम कर और ये मेरे साथ कानू भी आ रहा है। तो अब हम चल रहे हैं गाँव में घूमने के लिए। तो ये देख सकते हो जो आग लगी थी एक महीने पहले और अभी तक यहाँ पे मतलब बारिश नहीं हो रही है, तो इस कारण देख सकते हैं यहाँ पे तो थोड़ा बहुत होती रहती है पहाड़ों में बारिश। और अभी यहाँ पे ऐसे ही देख सकते हो चलने के बाद जो लकड़ियाँ ऐसे ही हैं, तो बाद में जब दोबारा से जब बारिश होगी तो यहाँ पे जो हरियाली दोबारा से आ जाएगी, जो घास और जो यहाँ पे काले हो रहे हैं जंगल, जो फिर में हरी घास जम गई जम जाएगी गाइस। तो गाइस फाइनली आ चुके हैं घूमकर बॉबी लोगों के घर, और आजकल बॉबी लोगों ने बीन लगा रखे हैं जिसकी सब्जी बनाई जाती है पहाड़ों में, और अभी छोटे पेड़ हो रखे हैं तो आपको दिखाते हैं बीन किस प्रकार से होते हैं पहाड़ों में। गाइस ये हैं बॉबी लोगों के बीन के पेड़ जिसपे अभी छोटे छोटे बीन भी आ रखे हैं। तो इन्होंने लस जो लहसुन लगा रखा था इन्होंने पहले इसमें, तो उसको निकालने के बाद इसमें बीन लगा रखे हैं। और आपको पहाड़ी बीन दिखाते हैं किस प्रकार से होते हैं पहाड़ों में। और यह है एक पेड़ बीन का जो इस पर मतलब इस पर सात आठ अभी बीन आ रखे हैं और छोटे छोटे भी बीन हो रखे हैं। तो इस प्रकार से अभी इसके पत्तों के अंदर होके बीन, ये देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने खाद भी डाली हुई है और सभी पेड़ों पे मतलब बीन आ जाते हैं। दो तीन पेड़ पे जब बीन आ जाते हैं तो सब्जी बनाने के लायक हो जाते हैं। तो इस प्रकार से इनकी क्यारी है और जिसमें अभी बीन हो रखे हैं, तो बाद में मटर, एक पेड़ वहाँ पे मटर भी हो रखा है। तो आजकल इसी प्रकार से बीन हो रखे हैं छोटे छोटे। तो इन्होंने खाद भी डाली है सभी बीन के उनमें, और बीन इतने प्यारे प्यारे लग रहे हैं। तो अभी छोटे हो रखे हैं, जब ये बड़े हो जाएंगे तो इसकी सब्जी बनाई जाएगी। और इन्होंने इसमें शिमला मिर्च भी लगा रखे हैं, तो ये शिमला मिर्च के भी पेड़ है इसमें। तो आपको जो छोटे छोटे पेड़ दिख रहे हैं गाइस, यह शिमला मिर्च कहते हैं जिन्हें पहाड़ों में, और ये मिर्ची के पेड़ हैं। मिर्ची भी इन्होंने साथ में ही लगा रखी है, शिमला मिर्च और मिर्ची साथ में लगा रखी है। और बाद में इसमें और भी मिर्ची लगाएंगे क्योंकि इनकी क्यारी अभी खाली हो रखी है इस प्रकार से। गाइस बॉबी लोगों के पिछले साल के यहाँ पे अरबी भी हो रखे हैं जिसपे अंकुर आ रहा है, तो इसको आप खेतों में लगाएंगे। और ये होता है अरबी, ऐसे पिनालू भी होता है और गडेरी होते हैं बड़े, तो वो गडेरी होते हैं एक दो किलो के। और ये है अरबी इस प्रकार से देख सकते हैं छोटे छोटे, और इन पे अंकुर भी आ रहे हैं। तो इन्होंने मतलब लगा भी दिए हैं, और जो इनको इनके एक दो किलो और बचे हैं उसकी आज ये सब्जी बना रहे हैं। तो इन्होंने और रखे हैं, तो थोड़ा बहुत ही लगाते हैं और थोड़ा बहुत ही अपने खाने के लिए रखते हैं। तो गाइस फाइनली इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पर एंड, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।